हमारे दिल्ली के सीएम साहब जो हैं, यानी कि arvind kejriwal जी, वो दिल्ली के एमसीडी स्कूलों की काफी ज्यादा तारीफें करते हैं और कहते हैं कि स्कूल की बिल्डिंग्स देख लीजिए, वाकई जब से हमारी सरकार आई है बहुत अच्छी हो चुकी है। तो चलिए काम करते हैं, पहले इनकी स्कूल की जितनी भी अच्छी अच्छी वीडियोस हैं हम वो देख लेते हैं। arvind kejriwal जी जहां ये दावा करते थे कि स्कूल बहुत अच्छे हो गए, आपने खुद देखा कि स्कूल की क्या हालत है। 800 बच्चे इस स्कूल में पढ़ रहे हैं। सोचिए जरा, अगर ये बिल्डिंग गिर गई तो 800 बच्चों का क्या होगा। वो छोटे-छोटे बच्चे अपनी जान गंवा देंगे इस बिल्डिंग के गिरने से। आपने इस बोर्ड को भी देखा जहां पर साफ लिखा हुआ है कि आप कृपया स्कूल की बिल्डिंग से थोड़ा दूर रहिए क्योंकि बिल्डिंग काफी ज्यादा पुरानी है। उसके बाद भी ये बिल्डिंग की मरम्मत नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि सरकार के पास लग रहा है आखिरकार अब पैसा बचा नहीं है। ऐसा क्यों? arvind kejriwal जी जहां ये दावा करते थे कि स्कूल के हालत बहुत ज्यादा अच्छे हैं, तो वहां पर ये स्थिति आ गई है कि बच्चे कैसी टूटी-फूटी और गंदे से टॉयलेट वाले स्कूल में अपनी पढ़ाई शिक्षा पूरी कर रहे हैं। इसी के साथ आपको ये भी बता दें, यहाँ पर दारू और नशे वाले सामान बहुत अच्छे से दिख रहे हैं। आखिरकार क्यों? ये स्कूल है या क्या है? कोई बार है या क्लब है, डिस्क है, क्या है ये? मतलब स्कूल की स्थितियां ये बना दी है arvind kejriwal जी, जो हमेशा से कहते हैं कि हमारी सरकार जब से आई है स्कूल की बिल्डिंग्स बहुत अच्छी हो चुकी है, विदेश जाने की आपको जरूरत नहीं है क्योंकि विदेश के टीचर अब आपको खुद मिलेंगे इंडिया के अंदर, और वो भी खासकर दिल्ली में अच्छी पढ़ाइयाँ होंगी। ये पढ़ाई हो रही है। सोचिए जरा अगर गलती से भी ये बिल्डिंग गिर गई, क्योंकि बिल्डिंग की स्थितियां वो नहीं है कि अब ये बिल्डिंग टिकी रहे। अगर बाई चांस इस बिल्डिंग पे भूकंप आ गया या कुछ भी हो गया तो इन 800 बच्चों का क्या होगा? लेकिन सरकार को क्यों नहीं दिख रहा है कि जब स्कूल की स्थितियां इतनी ज्यादा खराब है तो स्कूल को कुछ दिन के लिए सील कर दिया जाए, बच्चों को कहीं और ट्रांसफर कर दिया जाए, वैसे भी कोरोना चल रहा है तो स्टडी फ्रॉम होम कर दिया जाए। लेकिन उसके बाद भी सरकार क्या कर रही है? सरकार सिर्फ झूठे दावे कर रही है, लोगों को सिर्फ अच्छी अच्छी स्कूलें दिखाती है जहां की बिल्डिंग्स बहुत अच्छी है। प्राइवेट स्कूल के साथ अपना arvind kejriwal जी कंपेयर करते हैं कि हमने जब से हमारी सरकार आई है इसको लेकर मनीष सिसोदिया जी बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, हमारी सरकार ने बहुत बेहतरीन काम किया है। तो ये काम किया arvind kejriwal की सरकार ने, आपने खुद देखा है, कोई भी झूठी वीडियो नहीं है, पूरी बाकायदा सच्ची वीडियो है। आपने अच्छे से देख लिया कि arvind kejriwal के स्कूल की क्या स्थितियां हैं और क्या हालत उन्होंने बना रखे हैं। तो जो जो लोगों को लगता है कि दिल्ली में जिनके बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, क्या उनके हिसाब से दिल्ली के arvind kejriwal ने अच्छे काम किए हैं, तो अपनी राय जरूर साझा करिएगा। और भी अपडेट्स के लिए बने रहे outhum news के साथ। धन्यवाद।